नमस्कार मैं हूँ जोती सिंग और आप देख रहे हैं आईनेस न्यूस ब्लस शुरुवात इस वक्ति खास ख़बरों के साथ ब्यार में जीत के बाद मिशिन बंगाल पर बीजेपी बंगाल में टीमसी को हराने के लिए तयार किया प्लान बंग्डाल में चुनाफ होने तक हर महीने हमिश्या और जेपी नड़ा करेंगे दौरा दिली में साफजिक जगों पर छटपूजा आयोजन पर पतिबंद में हस्तशेव से दिली हाई कोट का इमकाल कहा तयोहारू के लिए जिन्दा रहना ज़रूरी हम कोरोना को लेकर आखे नहीं मूच सकते दिली नौरडा बॉर्डर पर कोरोना की रेंड़म रैपिड जाग शुरू टीम तैनात कर आने जाने वाले लोगों का किया जा रहा है टेस्ट आट से दस मिनट में दी जा रही है रिपोर्ट कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए दिली सरकार ने सावजिक स्थलो पर छट पूजा पर जिस तरह से प्रतिबंद लगाया था उसमें हाई कोट ने हस्तशेफ करने से इंकार कर दिया हाई कोट ने कहा जिस तरह से कोरोना की स्थिती राजधानी दिली में है ऐसी स्थिती में हम इस मुद्दे पर आखे मूद कर नहीं पैट सकते कोरोना महामारी को देखते हुए राज़ने दिली में केज़ुआ सरकार के उसे छट पूजा को साज़्जिक स्थान पर करने पर पाबंदी लगा दी गई है जहां एक तरफ दिली में कोरोना के मामले बढ़ते ही जा रहे है वाँ दिली हाई कोर्ट ने आज एक बड़ा फैसला सुना है जहां पर एक याचिका जो की यह दर्खास्त कर रही थी कि दिली में छट पूजा के लिए लोगों को एकत्रित होने दिया जाए उसको पूरी तरी पूर्ण तरीके से खारिज किया है और कहें कि जो याचिका करता है या पैटिशनर है उनको बिल्कुल अंदाजा नहीं है कि दिली के हालात क्या है दिली में आल्रेडी जो है तीसरी कोरोना वाइरस की वेव चल रही है और इसके चलते ऐसी मंजूरी देना बिल्कुल भी अ फैल्ड किया और उसको कहा है कि वह ओर्डर बिलकुल सही है और उसको बिलकुल खारिज नहीं किया जा सकता नहीं खाय, 19 नमबर को खड़ना, 20 नमबर को संध्या अर्ग और 21 नमबर की सुफ़ा सुरज को अर्ग देने के साथ इसकी समाप्ति होड़ी ग्रोल रिपोर्ट आनिस्टिक बंगाल चुनाव की तयारियों का जायजा लेने के लिए हर महीने पार्थिय दक जेपी नडड़ा और हम इस चाह बंगाल का दौरा करेंगे और राज्य काई दौरा की जा रही तयारियों का जायजा लेंगे, तारीकों का एलान अभी तक नहीं भुआ है बिहार विधानसावा चुनाव में जीत से गदगद बीजेपी अब मिशन बंगाल पर जुट गई है पश्चिम बंगाल विधानसावा चुनाव दोहजार एकीस में ममता बैनरजी सरकार को सत्ता से हटाने के लिए बीजेपी कोई कोर कसर नहीं चोड़ना चाहा दी बीजेपी की पश्चिम बंगाल लिकाई की अध्यक्ष दिरीब घोश ने कहा है कि केंद्रे ग्रेमंत्री अमिश्चाह और पार्टी के रास्टी अध्यक्ष जेपी नड़ा प्रदेश में विधानसावा चुनाव खत्म होने तक प्रतियक महिने राज्य का दौरा करेंगे की बजाए केंद्रे नेत्रितव के प्रत्यक्ष प्रभार के तहन विधानसावाद चुनाव के ने कमान रखने का फैसला किया है यूरो रिपोर्ट आएनस टीवी तैस्थानी दिल्ली में कोरोना के बढ़ते मामनों पर राजनीती भी जमकर्प हो रही है इस मामने में आप और बीजेपी एक दूसरे पर आरूप पत्यरोप कर रही है बीजेपी का यह कहना है कि दिल्ली में जिस तरह से कोरोना के केसिस बढ़ रहे हैं पिछले करीब 17 दिनों में 1300 से ज्यादा लोगों ने दम तोड़ दिया है और कोरोना के मामलों में भी तेजी बरकरार है। आमाधी पार्टी का यह कहना है ग्रह मंत्री के साथ जू पैचक हुई उसमें तीन दिन में दिली को 750 बेट्स देने का वायदा किया था लेकिन अभी तक एक भी बेट्ने है मेरा। वाश्पा को साथ साथ सच चुनके देती ना हो। जैसे दिली वासी सवा सो करोर रुपे का इंकम टेक्स केंडर सरकार को देते ना हो। ऐसे ऐसाम दिखा के पोश्टर तो लगा दी वर मुझे बहुत दुख के साथ यह कहना पड़ रहा है। इत्वार को केंडर सरकार और केंडरिय मंत्री जी ने यह वादा किया था कि अगले 24 घंटे के अंदर 200 आइस्यू बैट्स दिली के लिए होंगे। और उसके 24 घंटे अगले 24 घंटे में और 200 बैट्स और उसके अगले 24 घंटे में और 200 बैट्स आज बुद्वार तीन दिन हो चुके हैं और अभी तक मुझे बहुत खेट के साथ कहना पड़ रहा है कि वह पहली 200 बैट्स की खेप भी दिली सरकार को करोना के लिए नहीं दी है कि मैं मानता हूं पोस्टल बाजी और क्रेडिट लेने की होड आपके लिए हमेशा रहेगी आप कर सकते हैं मगर जो वादा आपने किया है जो बोल आप बजा रहे हैं पिछले दिन से उसको पूरा जरूर कीजिए क्योंकि दिली वासी जितनी उमीद दिली सरकार से करते ह उतनी ही उमीद के मिर सरकार के अस्पतालों से भी करते हैं दिली बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष ने दिली में बढ़ते कोरोना के मामनों को सीम की नाकामी बताया और कहा कि दिली में सब खोल दिया है दिली की जनता के लिए कोई दर्द नहीं है दिली के अस्पतालों की वेवस्ताएं खराब हैं अपनी नाकामी तो छिपा रहे हैं दूसरा दिली की जनता का जो कमाई का टैक्स के रूप में पैसा लिया जाता है उसको दिल्ली के मुख्यमंत्री अपने प्रचार में इस्तेमाल कर रहे हैं उन्हें दिल्ली की जन्ता की कताई परवा नहीं है अगर दिल्ली के मुख्यमंत्री को जरा भी उनके दिल के अंदर जरा भी दिल्ली की जन्ता के लिए दर्द होता तो वो आज ये नौबत दिल्ली वालों को देखने नहीं पड़ी पूरे देश के अंदर जब करोना के केस कम हो रहे हैं दिल्ली में केस बढ़ रहे हैं आपके पास इतने वालेंटियर फोर्स है आपने उस समय करोना से लड़ने के लिए और अवेरनेस के लिए उस समय क्यों नहीं लगाए हैं आपको मार्केट्स खोल दिये आपने सराब की दुकाने खोल दी आपने बसों डीटीसी बसों में फूल कैपेसिटी कर दी आपने हर जगे सब चीजे खोल दी और आज दिल्ली की जंता को करोना के उस मौत के मुँ में फेक रहे हैं बेरहाल राज़ीती तो पहले से जारी है लेकिन करोना के बढ़ते मामनों ने लोगों के अंदर दर का माहौल पैदा कर दिया है जिसके चलते दिली सरकार ने शादियों में मिली छूट को वापिस ले दिया है और जरुरत बढ़ने पर बाज़ारों को भी बंद किया जाएगा ब्यूरो रिपोर्ट आयेस दिली दिली में कोरुणा की केसिस बढ़ने के बाद दिली में कोरुणा की टेस्टिंग बढ़ा दी गई है आनंद व्याहर बसड़े पर आने वाले हर चक्स की कोरुणा टेस्टिंग की गई और रिपोर्ट अगर उनकी पॉजिटिव आई है तो उन्हें आक्षधाम कोविट किया सेंटर में क्वारंटीन के लिए शिफ्ट किया गया आपको यह भी बता दें कि अगर आप दिल्ली से नौईडा में एंटरी कर रहे हैं तो यहां पर भी कोविट टेस्ट हुए लोगों के और उनको तुरंथ ही दस मिनट के अंदर रिपोर्ट सौप दे गए राजथानी दिल्ली में कोरोना का भयानक प्रकोप इन दिनों देखा जा रहा है दिल्ली में फिर से कोरोना की मामलों में तेजी से इजाफा हुआ है नए आकलों के मताबिक 24 घंट में राजथानी में 6,396 नए केस दर्श हुए है इसी को देखते हुए जगा जगा टेस्टिंग बढ़ा दी गई है और इसी करम में आरन्वियाहर बसड़े पर आने वारे हर शक्स का कोरोना टेस्ट किया जा रहा है जसकी रिपोर्ट कुछी वक्षी वक्त के इंतजार के बाद मिल रही है और जिसकी रिपोर्ट पॉजितिव है उसे खेलगां COVID केर सेंटर या फिर छदरपुर COVID केर सेंटर में कोरंचीन के लिए भीजा जा रहा है लेकिन ये भी देखा गया कि टेस्ट के नाम पर कुछ लोगों ने वहां से भागने की भी कोशिश की कोविट पेशेंट निकले हैं इनको अब कहां ले जाए जाएगा अक्षरदाम कोविट के सेंटर आञी हैं यहां पर जो लोग आते हैं वो अधिक तर्स यातरी होते हैं या कहां से होते हैं तो सुचित किया जाता इस बारे में की वहां भीजा जा रहा है हमारे सामने ही करते हैं, वो सबके पास ही फोन होता है, हम ये make sure करते हैं कि सबके पास फोन हो और हमारे सामने ही वो अपने गर पे इंफॉर्म करते हैं या भगने की भी कोशिश करते हैं? राज़ारी में कोरोना की बढ़ते मामलों को देखते हुए, यूपी की नौइडा में भी सतरकता बढ़ती जा रही है नौडा प्रिशासन इस संक्रमन पर रोक लगा रहे के लिए बॉर्डर पर रेंडम टेस्टिंग का फैस्टा किया है आला कि दिली से नौडा आने जाने पर कोई रोक नहीं है बहराल दिली में कोरोना विस्पोर्ट से जबरदस देश्चत है संक्रमन के आकड़े तेजी से बढ़ रहे हैं आलंग ये है कि दिली में हर घंटे कोरोना से करीब चार मौत हो रही है राज़ाने में बढ़ते मामलों को देखते हुए दिली और केंदर सरकार इलाज के पूरे अंतजाम करने में लगी है आईसियू में बिस्तरू की संख्या बढ़ाई जा रही है और ज्यादा से ज्यादा डॉक्टरू के अंतजाम किये जा रहे है दिली में कोरोना का प्रकोप खतरनाक स्तिती में जा पहुँचा है कोरोना के मद्य नजर दिली के तमाम बड़े अस्पतालों में अलग से इंतजाम किये गए है एम्स की ट्रॉमा सेंटर को कोरोना की मरीजू के लिए रख दिया गया है लेकिन एम्स की डॉक्टर्स का ये भी मानना है कि कोरोना पेशिंस के चलते कोरोना का असर जिस तरह राजधानी दिली में देखा जा रहा है इसके चलते एम्स में देश के कोने कोने से अपना इलाज कराने के लिए जो गंभीत बिमारियों से ग्रसित मरीज पहुँचते है उनकी कही न कही अंदेखी हो रही है उनको वक्त पर इलाज नहीं मिल पा रहा है आई देखते हैं इसी पर हवारी ये खास रिपूर्ट दिली में कोरोना के केस लगातार बढ़ रहे हैं इसके लिए दिली के कई इस्पतालों में अलग से इंतिजाम भी किये गए हैं एमस की ही बात करें तो यहांकि ट्रॉॉमा सेंटर को कोरोना के मरीजी कि लिए रखा गया है एमस की डॉक्टर्ज का भी मानना है कि पिछले दिनों वस्पतालों में कोरोना के मरीज बढ़े हैं हम बहुत कमी नम्मरों पेशेंट कर पा रहे हैं जो मैलिगनेंसी को प्राइविटी पर रख रहे हैं बाकि जो सर्जरी की वेटलिस्ट एम्स में तो अल्रेडी इतना लंबा जो वेटलिस्ट रहता था एक एक दो दो साल का अब नाओ कि उनका यह सीन है कि अभी उनको तो लि सहिmp 可以 just trauma center II trauma center एम्स का-डुनिया के world class trauma center में से एक हैं तो यहाँ पर जो complicated जो केसे से हैं तो सब आते हैं कहीं नहीं उस परकार कि जो एड वांस के रहे हैं वहाँ वबिट की वज़े से एंपट हो रही है और एंस का मैं विपिकली इसके माधियम सिके है भी कहना जो काफी complicated cases होते हैं जिनको across the country वो AIMS के अंदर ही आते हैं तो कहीं ने कहीं उस चीज को primary objective को fulfill नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि pandemic AIMS के अलाबा देश के सारे hospitality pandemic का सामना कर रहे हैं बट AIMS का जो primary objective है वो कहीं ने कहीं हम उस चीज को पूरा नहीं कर पा रहे हैं यह है पांच साल का मासूम प्रिंस जिसके दिल में छेथ है प्रिंस के पापा उसे बिहार से इलाज के लिए AIMS लेकर आए यह सोच कर कि दिली में इलाज मिलेगा और उनके नन्ने से बेचे को नहीं सिर्दगी लेकिन यहाँ पर निराशा ही हाथ लगी क्योंकि डॉक्टर्स ने कोई संतोज जनक जवाब नहीं दिया दिक्कत इनका मतलब कि दिल का जो में फुराख है तो दिल में सुराक है तो ये लो मतलब कि गाउं में ट्रेटमेंट कराए होंगे तो वहां बोल दिये थे कि पानफाल का बच्चा होगा जब होगा अब वहां पर मतलब की मना कर दिये मना करने के बाद अब ये लो यहां लेके आए हैं यहां के लिए भेज़े थे अब यह में लेके आए हैं कलफे लेके आया कलफे यह लो परफान हैं मरजनफी में मतलब की थोड़ा फ़ा दिखाए यह लो वहां थोड़ा बहुत तूटमेंट किया होंगा उसके बाहर निकाल दिया अब देखिया फूट पात्पा है यह तो करह दो नहीं कहां अब भेज़ा थाए यह तौटमेंट को फूश्यों को देखिया जे पात्ता हैं यह बाहए लो दीकाल जो फो दोट्य। था व 오 आनी मतलम हैं वह लोगश्वरा हैं वह लोगना हैं वह पले काल है वहा जोड़ों वह तूब करें वहां वह में दोग कर दो